Please subscribe our YouTube channel Quality Perfect India and hit the bell icon for the latest update.
Hello friends, मैं हूं जगदीश प्रसाद और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल quality perfect India. दोस्तों, आज का जो हमारा सेशन है वह है ISO 9001 2015, जो कि क्लाउज नंबर 7 सपोर्ट के बारे में बात करेंगे। और आज जो हम जिक्र करेंगे वो क्लाउज नंबर 7.1 जो रिसोर्सेस है उसके बारे में बात करेंगे। और यह क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम सीरीज के पार्ट 5 होगा जो हिंदी में होगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि इसके पहले हमने चार नंबर में कॉन्टेक्स्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात किया था, पाँच नंबर क्लाउज में बात किया था Leadership के बारे में, और छः नंबर में Planning की बात किया था। और आज जो हम बात करेंगे सपोर्ट के बारे में, इसके बाद बात करेंगे ऑपरेशन के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ऑपरेशन या कोई भी प्रोसेस किया जाता है उसके लिए सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए ऑपरेशन के पहले यहाँ सपोर्ट आता है। आइए दोस्तों हम बात करते हैं सपोर्ट के बारे में। तो दोस्तों, यह जो सपोर्ट है 7 नंबर जो क्लाउज है, इसमें 5 सब क्लाउज आते हैं। 7.1 रिसोर्सेज की बात करता है, 7.2 कॉम्पिटेंस की बात करता है, 7.3 जो है अवेयरनेस की बात करता है, 7.4 कम्युनिकेशन की बात करता है और 7.5 जो है डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन की बात करता है। तो आज जो हम बात करेंगे वह केवल बात करेंगे 7.1 रिसोर्सेज के बारे में, क्योंकि जो सपोर्ट जो है क्लाउज जो है वह थोड़ा सा ज़्यादा लेंदी है, ज़्यादा बड़ा है, इसीलिए हम इसको एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे, जिससे कि कोई भी कंसेप्ट आपको डाउट में ना रह जाए, हर कंसेप्ट आपको क्लियर हो। मैं, मेरा मोटो यही रहता है, मेरा यही सपना होता है कि जो भी मैं आपको समझाऊं वो एक इजी भाषा में समझाऊं, इजी लैंग्वेज में समझाऊं, जिससे कि आपको किसी भी तरह का डाउट न रहे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन जो है 7.1 रिसोर्सेज के बारे में। दोस्तों, यहाँ 7.1 रिसोर्सेज के अंतर्गत आ, और भी सब एलिमेंट आ जाते हैं, जो कि 7.1.1 जो जनरल की बात करता है, 7.1.2 पीपल की बात करता है, 7.1.3 जो है इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करता है और 7.1.4 environment for the operation of the process की बात करता है, 7.1.5 जो है मॉनिटरिंग एंड मेजरिंग रिसोर्सेज की बात करता है और 7.1.6 जो है ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज की बात करता है। तो आइए दोस्तों इसको हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले है 7.1.1 जनरल की बात करता है। इसमें कहता है कि the organisation shall determine and provide the resources needed for the establishment, implementation, maintenance and continual improvement of the quality management system. यानी कहने का मतलब यह है कि क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम को इस्टेब्लिश करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए, मेंटेन रखने के लिए और कंटिन्यूअल इम्प्रूवमेंट करने के लिए जो भी रिसोर्सेस नीडेड है वह ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कराए। यह बात करता है यहाँ पे आपको 7.1.1 में। और अब यहाँ पे होती है कि रिसोर्सेज जो किस तरह से पता लगाए, तो सबसे पहले यह कहता है स्टैंडर्ड कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भी अवेलेबल रिसोर्सेस है पहले उसको पता लगाएँ, और अवेलेबल रिसोर्सेज जो है और उसके बाद जो नीड्स ज़रूरत है जो नहीं है उसको भी पता लगाए, और जो भी गैप है यानी कि जो नहीं है उसको प्रोवाइड कराने के लिए वह ऑर्गेनाइजेशन जो भी एक्सटर्नल प्रोवाइडर इस्तेमाल करे या जैसे भी हो, जो अवेलेबल नहीं है और वो ज़रूरी है उसे अवेलेबल कराए ऑर्गेनाइजेशन। यह बात करता है 7.1.1 में। अब आइए बात करते हैं कि 7.1.2 पीपल के बारे में बात करता है। वह कहता है, स्टैंडर्ड यह कहता है कि the organisation shall determine and provide the person necessary, यानी कि क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम के इम्प्लीमेंटेशन के लिए और प्रोसेस के ऑपरेशन, प्रोसेस के ऑपरेशन और कंट्रोल करने के लिए जो भी कॉम्पिटेंस आपको पीपल चाहिए वह ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कराए। इसमें बात करता है 7.1.2 में पीपल के बारे में। तीसरा है जो यहाँ पर है 7.1.3 इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करता है, और यह स्टैंडर्ड कहता है कि the organisation shall determine, provide and maintain the infrastructure necessary for the operation of its processes and to achieve conformity of product and services. यहाँ पे कहता है कि प्रोडक्ट और सर्विसेज के कन्फर्मिटी को मेंटेन करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन जो है इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोवाइड करवाए और मेंटेन करवाए। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत कौन-कौन सा आता है, बिल्डिंग एंड एसोसिएट यूटिलिटीज, यानी कि जहां पे ऑपरेशन या प्रोसेस हो रहा है वह बिल्डिंग सही ढंग से अवेलेबल कराए और जो भी यूटिलिटीज होता है उसके लिए एसोसिएटेड यूटिलिटीज है उसको प्रोवाइड कराए। और इसके अंतर्गत equipment including hardware and software, यानी कि इसके अंतर्गत जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो भी इक्विपमेंट है वो उसको भी प्रोवाइड कराए, यह बात करता है। और इसके बाद ट्रांसपोर्टेशन रिसोर्सेज, यानी कि यदि उस ऑर्गेनाइजेशन के ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है तो वो भी रिसोर्स, रिसोर्सेज को प्रोवाइड कराए ऑर्गेनाइजेशन। और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो भी इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है उसको भी प्रोवाइड कराए। यह सब बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत जो 7.1.3 के अंतर्गत आता है।
आइए अब हम बात करते हैं कि 7.1.4 जो environment for the operation of process की बात करता है। यह कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जो इन्वायरमेंट होना चाहिए वह सही ढंग से होना चाहिए, जिससे कि जहाँ पे प्रोसेस या ऑपरेशन हो रहा हो। अब इसमें इन्वायरमेंट के अंतर्गत तीन चीज आते हैं, एक आता है सोशल, दूसरा आता है साइकोलॉजिकल और तीसरा आता है फिजिकल। सोशल का मतलब ये होता है कि सपोज अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आ, मेल या फीमेल दोनों काम करते हैं तो दोनों के अंदर में किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार से भेदभाव न हो, यानी कि एक एम्प्लाई दूसरे एम्प्लाई से किसी भी प्रकार का भेदभाव न करे, यह आता है सब सोशल इन्वायरमेंट में। दूसरा है साइकोलॉजिकल इन्वायरमेंट। इसमें होता है कि जो भी उसमें काम करते उसको ज़्यादा बर्डन न दे, उसका स्ट्रेस हमेशा रिड्यूस करके रखें और उसका जो भी इमोशनल उसको कोई बर्डन न दे, यह सब आता है साइकोलॉजिकल इन्वायरमेंट में। और तीसरा आता है फिजिकल। फिजिकल के अंतर्गत आता है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो अगर टेम्परेचर से रिलेटेड है उसको मेंटेन करके रखे, हीट है, ह्यूमिडिटी है, लाइट एयर फ्लो है, हाइजीन है, नॉइस है, यह सब आता है फिजिकल इन्वायरमेंट के अंदर। यानी कि जहाँ पर एसी लगाना की ज़रूरत है तो वहाँ एसी लगाए, जहाँ एसी पार्ट के लिए भी ज़रूरी है वहाँ भी लगाए, और आजकल तो वैसे स्टैंडर्ड रूम में और कई कई तो प्रोडक्ट के लिए भी ज़रूरी हो जाता है एसी लगाना। तो यह सब जो है फिजिकल इन्वायरमेंट के अंतर्गत आता है। आइए अब हम बात करते हैं 7.1.5 जो मॉनिटरिंग एंड मेजरिंग रिसोर्सेज की बात करता है। इसमें जो सब एलिमेंट है 7.1.5.1 जो जनरल बात करता है, इसमें कहता है कि the organisation shall determine and provide the resources of equipment monitoring और measuring to verify the conformity of product and services. इसमें यह कहता है कि प्रोडक्ट और सर्विसेज के कंफर्मिटी को वेरीफाई करने के लिए जो भी इक्विपमेंट की जरूरत पड़ता है उसे ऑर्गेनाइजेशन अवेलेबल कराए। अब यहाँ पे जो बात आती है मॉनिटरिंग इक्विपमेंट और मेजरिंग इक्विपमेंट, दो तरह का इक्विपमेंट हमने बताया है। अब इसमें मॉनिटरिंग इक्विपमेंट किसे कहते हैं दोस्तों? मॉनिटरिंग इक्विपमेंट वह इक्विपमेंट होता है कि जो प्रोसेस में होने वाले प्रोसेस के पैरामीटर को जो हम चेक करते हैं उसे हम उस इक्विपमेंट को मॉनिटरिंग इक्विपमेंट कहते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई मशीन है जो एयर प्रेशर से उसके चलाया जाता है, तो जो एयर प्रेशर का जो हम चेक करेंगे वह एयर प्रेशर गेज से चेक करेंगे और उस गेज को हम मॉनिटरिंग इक्विपमेंट कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है, सपोज अगर कोई मशीन है जिसका टेम्परेचर से रिलेटेड है या कोई ऐसा प्रोसेस हो रहा है जिसमें टेम्परेचर को मेंटेन करके रखना है, तो उस प्रोसेस को हम जब टेम्परेचर को चेक करते हैं तो उसको या तो हम थर्मामीटर से चेक करेंगे या फिर हम टेम्परेचर मीटर से करते करेंगे, तो ऐसे इक्विपमेंट को हम मॉनिटरिंग इक्विपमेंट कहते हैं। दूसरा है मेजरिंग इक्विपमेंट किसे कहते हैं? जब किसी प्रोडक्ट को फिजिकली हम चेक करते हैं, जैसे उसका लेंथ हो गया, विड्थ हो गया, डाया हो गया, तो ऐसे इक्विपमेंट को हम मेजरिंग इक्विपमेंट कहते हैं। तो दोस्तों यह क्लियर हो गया कि मॉनिटरिंग एंड मेजरिंग इक्विपमेंट किसे कहते हैं। अब यहाँ पे बात करता है कि organisation shall ensure the resources provided are suited for specific type of monitoring and measurement activities being undertaken. यहाँ पे यह कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन को जिस तरह से आ, किसी इक्विपमेंट को ज़रूरत हो उसी टाइप का इक्विपमेंट प्रोवाइड कराए। यानी कहने का मतलब कि यदि कहीं ऑर्गेनाइजेशन में माइक्रोमीटर की ज़रूरत है तो माइक्रोमीटर प्रोवाइड कराए, वर्नियर ना कराए। फॉर एग्जांपल सपोज अगर कोई कंपनी सीट मेटल की कंपनी है और सीट आता है तो जिसको हम थिकनेस चेक करते हैं माइक्रोमीटर से, वह माइक्रोमीटर वहाँ प्रोवाइड कराना चाहिए। ये ऐसा नहीं कि वहाँ वर्नियर से चेक करें, वर्नियर से भी चेक हो सकता है लेकिन वह एक्यूरेसी नहीं मिलता है जो कि माइक्रोमीटर से मिलता है। तो यह स्टैंडर्ड यही कहता है कि जिस तरह से इक्विपमेंट की ज़रूरत है उसी तरह से वह ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे अवेलेबल कराए। और दूसरा यह कहता है कि उस जो भी इक्विपमेंट है उसको हमेशा फिट करके फिट रहे, यानी कि उसका कैलिब्रेशन करा के रखे, जिससे कि जो हम प्रोडक्ट और सर्विसेज जो भी हम उसका कन्फर्मिटी को हम जब चेक कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, तो सही ढंग से मेजर हो सके। इसके लिए वो क्या करना चाहिए, कैलिब्रेशन करना चाहिए। और कैलिब्रेशन के साथ साथ जो भी उसका डॉक्यूमेंट है वह भी अवेलेबल रहना चाहिए डिपार्टमेंट के अंदर। यह बात सब करता है 7.1.5 मॉनिटरिंग एंड मेजरिंग रिसोर्सेस में। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो 7.1.5 जो मॉनिटरिंग एंड मेजरिंग रिसोर्सेज के में जो सब क्लाउज है 7.1.5.2 जो मेजरमेंट ट्रेसेबिलिटी की बात करता है। यहाँ पे यह कहता है कि जो भी आप इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं मेजरिंग करने के लिए या वेरीफाई करने के लिए, वह कैलिब्रेटेड होना चाहिए, तभी हम उसको हम सही ढंग से कह सकते हैं कि इक्विपमेंट सही है या नहीं है। और दूसरी बात यह कहता है कि जो भी हम कैलिब्रेशन करा रहे हैं वह एक फ्रीक्वेंसी पीरियड में होना चाहिए, यानी कि आप कैलिब्रेशन वन ईयर में कराएँ या सिक्स मंथ में कराएँ या फिर थ्री मंथ में कराएँ, ये डिपेंड करता है कि सीवियरिटी ऑफ इक्विपमेंट पे और उसके और number of times used in the for checking. यानी कि यदि कोई सीवियरिटी ज़्यादा है उसको हम फ्रीक्वेंसी ज़्यादा कर लेंगे, ज़्यादा करने का मतलब कि साल में ना करके सिक्स महीने में कहेंगे, और कोई इक्विपमेंट बहुत ही ज़्यादा यूज होता है तो उसको भी हम कैलिब्रेशन का फ्रीक्वेंसी बढ़ा देंगे। और तीसरी बात यह कहता है कि जो भी वह कैलिब्रेशन कराए वह किसी इंटरनेशनल या नेशनल मेजरमेंट स्टैंडर्ड के अनुसार होना चाहिए, यह बात करता है यह seven point one point five point two में। दूसरी बात कहता है कि जो भी आप उसका इक्विपमेंट को कैलिब्रेशन कराते हैं उसका स्टेटस हमेशा अवेलेबल होना चाहिए, कि यानी कि कब हुआ था, कैसे हुआ था, कौन उसका सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराया है, उसका स्टेटस क्या है, यह सब कहता है बी में। और सी में यह कहता है कि जो भी इक्विपमेंट आप यूज करते हैं वह सेफ गार्ड में रहना चाहिए, वो किसी तरह से डैमेज वैमेज नहीं होना चाहिए। यह सब बात करता है 7.1.5.2 में। आइए दोस्तों हम बात करते हैं अब 7.1.6 जो ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज की बात करता है। यहाँ पे स्टैंडर्ड कहता है कि the organisation shall determine the knowledge necessary for the operation of its processes and to achieve conformity of product and services. यह कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन को प्रोडक्ट और सर्विसेज के कन्फर्मिटी को अचीव करने के लिए जो भी नॉलेज की ज़रूरत है वो अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिटरमाइन करे और उसको यूज़ करे, जिससे कि conformity of product and services का जो है वो सही बना रहा है। अब यहाँ बात आती है कि ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज किसे कहते हैं। तो, तो दोस्तों ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज वह नॉलेज होता है जो अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पे जो हम गेन करते हैं, ऐसे नॉलेज को हम ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज कहते हैं। यह नॉलेज चाहे वह प्रोसेस में फेलियर के चलते हम सीखे हों या प्रोडक्ट के फेलियर के चलते सीखे हों या सक्सेसफुल प्रोजेक्ट करने से सीखे हों, जो भी जिस भी प्रकार का हमने एक्सपीरियंस गेन किया है, इस तरह से जो नॉलेज प्राप्त होता है उसको हम ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज कहते हैं। और यह नॉलेज जो है दो तरह से प्राप्त किया जा सकता है। पहला है internal sources, in intellectual property, यानी कि जो भी वहाँ बुद्धिजीवी एक्सपीरियंस होल्डर है उस नॉलेज को जब हम यूज करते हैं तो हम उसे इंटरनल सोर्स ऑफ नॉलेज कहते हैं। दूसरा है एक्सटर्नल सोर्स नॉलेज, जो कि हम स्टैंडर्ड से या एकेडमिक से या gathering knowledge from customer and external provider से जो सीखते हैं, यानी कि जो बाहर से जो हम सीख करके यूज करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ऐसे नॉलेज को हम एक्सटर्नल सोर्स ऑफ नॉलेज कहते हैं। तो यहाँ पे स्टैंडर्ड यही कहता है कि जो भी डिटरमाइन, जो भी नॉलेज की जरूरत है, जो कन्फर्मिटी को, प्रोडक्ट और सर्विसेज के कन्फर्मिटी को बनाए रखने के लिए, वह सभी नॉलेज आप चाहे इंटरनल से प्राप्त करें या एक्सटर्नल से प्राप्त करके उसको यूज करें, यह बात करता है 7.1.6 ऑर्गेनाइजेशन नॉलेज में। तो दोस्तों यहाँ पर अब कंप्लीट होता है 7.1.6 ऑर्गेनाइजेशनल नॉलेज और इसी के साथ कंप्लीट होता है 7.1 रिसोर्सेज के बारे में। दोस्तों यह एक छोटा सा सेशन रहा, आशा करता हूं कि आपको यह पसंद आया होगा। यदि आपको यह अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो तक आप सभी से इजाज़त चाहता हूं। Thank you, thank you very much.